नमस्कार दोस्तों, आज की हमारी रेसिपी है उड़ीसा की फेमस घुगनी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है, चटपटा होता है और उसी तरीके से इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो इसे आप कभी भी बना सकते हैं जब भी आपका कुछ चटपटा और तीखा खाने का मन करे। तो दोस्तों, ऐसी घुगनी अगर आपको भी बनानी है तो प्लीज़ मेरा पूरा वीडियो एंड तक देखिए। मैं रवि कला आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Bindas Swad में स्वागत करती हूँ और चलिए बनाते हैं घुगनी। घुगनी को बनाने के लिए हमने एक कप मटर को चार से पाँच घंटे पहले भिगो के रख दिया था, तो अच्छे से सोख हो चुका है, तो उसे हमने धो लिया है। इसी के साथ ही एक बड़े साइज़ के आलू को भी हमने मोटा मोटा काट करके अच्छे से धो लिया है। तो अब हमने ले लिया है एक प्रेशर कुकर, इसी में ही हम अपने मटर को डाल देंगे, साथ में हम आलूओं को भी डाल देंगे और एक कप पानी इसमें और डाल देंगे और इसे हम उबलने के लिए रखेंगे, जिससे कि हमारा मटर अच्छे से पक जाए। तो हमने पानी को भी डाल दिया है और एक तेज़ पत्ता डाल दिया है। इसी के साथ आधा छोटा चम्मच हमने डाल दिया हल्दी पाउडर, साथ में हम आधा चम्मच नमक को भी डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को ऐसे मिक्स कर लेते हैं। अब हम ढक्कन लगा करके इसे उबलने के लिए रख देते हैं। तो दोस्तों, जितनी देर में आप दाल पकाते हैं, दो से तीन सीटी लगाते हैं, उतने देर में ही हमें मटर को पकाना है, दो से तीन सीटियाँ लगानी है। जब तक हमारा मटर पक रहा है, हम घुगनी को बनाने की तैयारी कर लेते हैं। तो हमने एक बड़े साइज़ के टमाटर को मोटा मोटा काट लिया। इसी के साथ ही हमने सात से आठ लहसुन की कलियाँ, चार हरी मिर्ची और दो मीडियम साइज़ का प्याज ले लिया है। तो इनका हम पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो ये हमने पेस्ट तैयार कर लिया है। हमारे कुकर में सीटियाँ आ गई हैं, तो हमने गैस को बंद कर दिया है और ये हमने गैस पे कढ़ाई रख दी है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो हमने एक बड़ा चम्मच डाल दिया है सरसों का तेल। बाकी आप जो तेल खाते हो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमारी सीटी जो है ठंडी हो गई थी, तो ये हमने खोल दिया है। तो आप देख सकते हैं हमारे मटर बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं और दूसरी साइड हमारा तेल भी बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। तो चलिए इसमें डाल देते हैं आधा छोटा चम्मच जीरा। जीरा हमारा चटकने लगा है, तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो चुटकी हींग। दोस्तों, हींग से बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आता है और जो है कि छोले को पचाने में ये बहुत ही अच्छा मदद भी करेगा। तो ये दोनों रेडी हो चुके हैं। तो हमने जो मसाले पीसे थे, प्याज, लहसुन और मिर्ची का पेस्ट तैयार किया था, उसे इसके अंदर डाल देंगे और बहुत ही अच्छे से हमें इसे भून लेना है। इसे भूनते समय ही मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच नमक। नमक मैंने ऑलरेडी छोले में डाल रखा है। तो दोस्तों, इस बात का ध्यान रखकर ही आप नमक को डालिएगा। तो मैंने प्याज और टमाटर के हिसाब से ही थोड़ा सा नमक डाला है। इससे क्या होता है कि प्याज बहुत ही जल्दी से जो है कि भुन जाएगा।
तो ये हमने प्याज, लहसुन और मिर्ची को आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से भून लिया है। तब हम डाल देते हैं इसमें मसाले। तो मैं आधा छोटा चम्मच इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ। और आप अगर तीखा और चटपटा खाना पसंद करते हैं तभी आप लाल मिर्ची का प्रयोग करिएगा, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसी के साथ ही एक छोटा चम्मच हमने डाला है धनिया पाउडर और एक चौथाई छोटा चम्मच हमने डाला है इसमें गरम मसाला। और इसी में हमने डाल दिया है आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर। हल्दी हमने पहले ही डाल रखी थी तो इसलिए हमने हल्दी इसमें नहीं डाली है और बहुत ही धीमी आंच पे हमें इन मसालों को भून लेना है। तो मसाले हमारे सूखे थे तो बहुत ही जल्दी से भुन गए थे तो हमने टमाटर को भी डाल दिया है। अब इसे अच्छे से चला करके हम ढक करके छोड़ देंगे धीमी आंच पे ताकि हमारे टमाटर सॉफ्ट हो जाएँ। तो आप देख सकते हैं हमारा मसाला भी बहुत ही अच्छे से भुन गया है और टमाटर भी लगभग पकने वाले हैं। तो एक बार चला करके हम फिर से इसे ढक करके छोड़ देते हैं पकने के लिए। तो एक मिनट तक हमने और पका लिया है। तो आप देख सकते हैं हमारे टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं और सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से पक चुकी हैं। तब हम छोले को इसके अंदर डाल देंगे और बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देंगे। हम इसमें गर्म पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो कुकर को ही धो करके मैं थोड़ा सा आधा कप के करीब पानी डाल रही हूँ और बहुत ही अच्छे से इन सभी चीज़ों को हमें मिला लेना है। तो अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसे ढक करके एक से दो मिनट तक मीडियम लो फ्लेम पे पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से उबाल आने लगा है। तो ये लगभग हमारा घुगनी बनके तैयार हो चुका है, लेकिन हम एक मिनट तो बिल्कुल धीमी आंच में इसे पका लेंगे और साथ में हमने थोड़ा धनिया डाल दिया है ताकि धनिया का फ्लेवर हमारे घुगनी में अच्छे से आ जाए। तो एक मिनट हो चुके हैं, ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो हमने अच्छे से चला लिया है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और ऊपर से हम हरा धनिया थोड़ा और डाल देते हैं और ये गर्मा गर्म ही हम खाने के लिए सर्व करेंगे। तो दोस्तों आप इसे चाहे वड़ा के साथ खाइए, चाहे चावल के साथ खाइए या फिर इसे खाइए आप रोटी के साथ, ये सबके साथ ही अच्छा लगेगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी करें, साथ में बेल बटन को भी दबाएं ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।